पंच सील पाँच सील जो दुनिया के सभी मनुस्टव के लिए नर नारी बुड़ा जवान बच्चा आदमी औरत गरीब अमीर वीमार मालदार पेड़डार पिना पेटका काला गोरा छोटा लंबा काला सभी व्यक्तियों के लिए जितने भी व्यक्ति हैं उनके लिए पंचसील के सिध्धान्त होते हैं पंचसील सुख का आधार है अगर आप पंचसील को अपनाएंगे पंचसील अगर आप जीवन मोतारेंगे तो जैसे जैसे उसका पालन करते जाएंगे वैसे वैसे लाब होता जाएगा सुख आता जाएगा जैसे जैसे आप उसका पालन नहीं करेंगे उसका आपका सुख जाता जाएगा जितनी मातरा में पालन करेंगे उतना सुख आएगा जितनी मातरा में पालन नहीं करेंगे उतनी मातरा में दुख बना रहेगा तरसल पूरे जो बुद्ने जितनी भी सिक्चाएं दी उनका सबका जो आधार आम पब्लिक के लिए है आप ये कह सकते हैं आम पब्लिक के लिए है मगर अगर इस से ज़ादा आगे जाना हो पंच सील से आगे ज़ादा धम को जाना हो और मुक्ती की तरफ बढ़ना हो, मोक्ती की तरफ बढ़ना हो, या लिब्रेशन की तरफ बढ़ना हो, निब्बान की तरफ बढ़ना हो, या अमर होना हो, अमत होना हो, या मिर्टु का भै खतम करना हो, या एक्षाधारी मिर्टु प्राप करनी हो, या मिर्टुन जे करना हो, या मिर्टू पे विजय करनी हो या मच्चू पे विजय करनी हो या अपना खुद का माश्टर बनना हो तव आदमी को इससे आगे बढ़ने के लिए और भी यो नियम है वो अप्लाई करने पड़ते हैं इनमे एक आता है उपोसत का नियम या उपोसत के सील ये आठ सील होते हैं उपोसत के तो इनको आठ उपोसत सील बोलते है पहला ये समझे के उपोसत क्या है आपने पोशक सब्द सुनाओगा पोशक पोशक का मतलब है जो बच्चे को पोशक तटू दीए जाते हैं खाने के जिससे वो हेल्दी होता है बढ़ता है तो उसको पोशक बोलते हैं, nutrition बोलते हैं, English के अंदर तो पोशक तत्व हो गए, पोशक को पाली के अंदर पोशत बोलते हैं अब उपोशत क्या है, खाना तो आप खाते हैं, आप खाना खाके और अपना सिहत बनाते हैं मगर मन के लिए जो पोशक्ततो है पोशत है वो है आपके सील है वो सील आपके उपोशत है जो मन को हेल्दी रखते हैं अब इनको उपोशत करना यानि कि और भी जादा इनको पोशक्ततो देना है तो पोशक्ततो देने के लिए इनको उपोशत बोला गया है या आठ होते हैं पांच जो आप कर रहे हैं वो 5 हैं मगर उसमें जो तीसरा सील है यानि पहला जो सील है वो है पानाती पाता दूसरा है अदन्य दाना और तीसरा है कामेशू मिछा चारा वेर्वनी सिख्छा पदंग समाद्यामी यहाँ कामेसु मिच्छा चारा तीसरा नहीं है दो पहले वाले सेम है तीसरा है यहाँ वही चरिया वही चरिया वेर्मनी सिख्खा पदं समाध्यामी यानि कि ए वही वेरिया यानि ए वही चरिया ए वही चरिया को यह पाली में वही बोलते हैं इसको समझें और अगर इसको संस्कायत भासा में बोलेंगे तो ए ब्रहमचरिया बोला जाएगा पाली के अंदर आधा रे नहीं होता इसलिए कुछ संस्कायत भासा के सब्द बुलकुल ऐसे जैसे खास्तोर से बै में आधा रे वाला है ब्रहमवाला है वो ऐसे कहीं कहीं बाहर जाने वाला ऐसे ही जो यहां ए ब्रह्म चरिया है जो संस्काइट भासा में है इसको पाली में बोलेंगे ए बही चरिया तो हम यहां पाली में बोलते हैं सुद्ध ए बही चरिया क्योंकि बही में आदा रह नहीं है बही का मतलब है बहार वाला बहार और ब्रह्म का बहार की चरिया से वेर्मनी विरत रहने की जो सिख्खा पदंग है यानि जो सिख्खा है सिख्षा है उसके जो पद हैं जो बताए गए हैं उसकी सिख्खा पदंग समाद्यामी समाद्यादिन का मतलब है कि मैं उनको ग्रन करता हूँ ऐसा बोला गया है तो ए बही चरिया क्या ब्रह्म चरिया क्या है ए बही चरिया का मतलब है कि जो बहार आप चरिया करते हैं चरिया किस तरह की होती है चरिया बेसिकली जो आप पूरा आपका सरीर जो काम करता है बहार उसको चरिया बोलते हैं जो मन के बहार काम करता है तो ए बही चरिया हो गया इसमें mostly जो आता है वो मैथुन के रिया आता है, संभो के रिया आता है कि वो आपको नहीं करनी है ना मंद से, ना वचंसे, ना करम से, किसी भी तरह से कोगि आप उपोसत के नियम ले रहे हैं तो जो उपोसत सब्द है, इसका मतब है कि आप पोशक तत्वों को और ज़्यादा लेने आये हुए हैं तो ये उपोवास जब लेंगे तब आपको उपोसत मिलेगा जाके उसका उपवास हो जाएगा तो ऐसे ही जो लोग हैं, उनको अपना घर छोड़के और किसी आराम में आना होता है जैसे काला राम, काला राम जो मंदर था, वो बुद्ध का मंदर और उसके अंदर है क्योंकि काला राम है, संगा राम है, या बुद्धा राम है, या पुबा राम है, या जैतुना राम है, जहां भी आराम लग गया, इसका मतलब वो बुद्ध के इस्थल रहे हैं, तो काला राम मंदर के अंदर जो लोग आते थे, और वहाँ पे आके स्टे करते थे, तो उसको बोलते थे काराराम के अंदर, मंदर के अंदर उपवास होगा और वहाँ उपोसत होगा तो उपोसत महिने में चार होते हैं यानि कि आपको जो इस्पेसल तरह से अपना मन साफ करना है उसके चार दिन है दो अठमी होती है जिनको अश्टमी बोलते हैं और एक अमावस होती है यानि बलैक मून और एक होता है फुल मून यानि पूरन मासी या पूरन चन या पूरन इमा ये चार होते हैं जो महिने में करने होते हैं एक हपते बाद एक हपते बाद एक लगबग आता है तो करना क्या है? यहां आपने आठ सील लेने होते है आठ सील का पालंग करना होता है जो तीन सील आपने लिए है तीसरा सील उसके अंदर ये वारा सील आता है जिसमें आपको मन के अंदर कोई भी बाही चरिया यानि कि जो बाहर की चरिया है वो नहीं करनी है ना मन से ना वचन से ना करम से करनी है और उसके बाद इसमें और तीन सील आते हैं दो सील वही है मुसावादा वेरमणी और सुरामेर मज्जे पमाद इठाना वेरमणी पाचो सील वही है जो तीसरा सील है वो बदला गया है जो ए भही चरिया वाला है या ए ब्रह्म चरिया वाला है और इसके अंदर जो 6-7-8 सील हैं वो मैं आपको अगली कड़ी में बताऊंगा कि उपोसत के आगे के और कौन से सील होते हैं धन्यवाद टीम 22 पर सभी वीडियो बुक कॉपी राइट फिरी हैं आप अपने पोर्टल पर अपने यूटूब पर अपने फेस्बुक पर या किसी भी जो भी एप है उस पर आप यहां से डाउनलोड करकर टीम 22 से या फेस्बुक से या मेरे पेज से कहीं से भी कोई भी वीडियो ले सक सकते हैं उसको डाउनलोड कर सकते हैं उसमें अपने नाम का कुछ भी एड कर सकते हैं या अपनी कमेंट कर सकते हैं उस वीडियो का कोई भी पार्ट आप ले सकते हैं उसका प्रिंट मैट्रियल भी बना सकते हैं उसको किसी भी भासा में आप बदल सकते हैं उसका आउडियो चेंज कर सकते हैं उसका वीडियो ले सकते हैं आप जैसे भी चाहें Team 22 की किसी भी वीडियो का या सारी वीडियो का इस्तमाल कर सकते हैं ये हमेशा copyright free थी और हमेशा copyright free रहेंगे हमारा सिर्फ इतना काम होता है कि महापुर्सों की जो बाते हैं उन बातों को हम सरल भासा में आम भासा में आप तक पहुंचा देते हैं अब आगे आपका काम है कि आप अपनी भासा में बदल के या ऐसा का ऐसा शेयर करके या इसको आगे भेज कर या इसका लिंक भेज कर या इसमें से कोई भासा बदल कर या इसको प्रिंट करकर या इसको लोड करकर या डाउनलोड करकर या इसको टीवी में बच्चों को दिख उनमें सबसे बड़ा माना चाता है अगर आपको लगता है किसी वीडियो में कोई परिशानी है तो आप हमें लिख के भेज दीजिए हम दूसरा वीडियो बनाकर आपको भेज देंगे आप धम की सेवा में साहिक बने धम आपको खुब लाब लाब देगा धम आपको लाब देगा आप धम को लाब देंगे यह दोनों इंटरचिन है यही धम की प्राकरतिक नियम है धन्यवाद संगं सरेण गच्छामू संगं सरेण गच्छामू दूतियं पी बुद्धं सरेण गच्छामू धूतियं पी बुद्धं सरेण गच्छामू धूतियं पी धम्ममर सरेण गच्छामू धूतियं पी बुद्धं सरेण गच्छामू धूतियं पी जंगं सरेण गच्छामू दोखियं पी सन्यम सर्णं कच्छामी तरतियं पी बुद्धम सर्णं कच्छामी दोखियं पी बुद्धम सर्णं कच्छामी तरतियं पी सन्यम सर्णं कच्छामी